नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त ShatruhanGautam. इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अन्तरजनपदीयस्थानांतरण में वो शिक्षिकाएं जिनका MetarnityLeave चल रहा है, वो बहुत ही असमंजस में हैं, काफ़ी कंफ्यूज हैं कि उनको इस समय क्या करना चाहिए। अभी हो सकता है उनका एक दो या पंद्रह दिन या बीस दिन या मान लीजिए एक दो महीने MetarnityLeave हुआ है, बाकी अभी काफ़ी छुट्टियां उनकी अवशेष बच रही हैं। तो कन्फ्यूज़न ये है कि अगर वो MetarnityLeave ब्रेक करते हैं तो कुछ लोग कह रहे हैं कि उनकी MetarnityLeave ख़त्म हो जाएंगी, अब जिस जनपद में जाएंगे वहाँ पे उनको मेडिकल लेना पड़ेगा या सीसीएल लेना पड़ेगा। जबकि कुछ लोग कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है, आप यहाँ पे MetarnityLeave को एक एप्लीकेशन दे के अर्ली ज्वाइन करते हैं तो आपकी जो शेष छुट्टियां हैं वो आपकी बच जाएंगी और आप नए डिस्ट्रिक्ट में जाके इसको ले सकते हैं। तो ये कन्फ्यूज़न बना हुआ है, तो इस चीज़ को मैं यहाँ पे आपके साथ क्लियर करना चाहूँगा कि अब ये स्थिति स्पष्ट हो जाएगी आपकी, क्योंकि यहाँ पे अब आपको सीधे मानव संपदा पोर्टल से इस लीव को ज्वाइन करना है। अर्ली ज्वाइनिंग के माध्यम से आपको करना है MetarnityLeave को ज्वाइन पहले, और उसके बाद आपको होना है रिलीव अपने डिस्ट्रिक्ट से। उसके बाद आप जहाँ पे जा रहे हैं जिस डिस्ट्रिक्ट में, वहाँ पे आप ज्वाइन करिए। ज्वाइन करने के बाद आप फिर से अप्लाई करिए MetarnityLeave के लिए। तो ये अब प्रोसेस है। अब इसमें होगा क्या, जब MetarnityLeave को आप अर्ली ज्वाइनिंग में जाके रिक्वेस्ट सेंड करेंगे तो वहाँ से आपका क्या होगा, जैसे आपने छः महीने में दो महीने या एक महीने या पंद्रह दिन या बीस दिन, जितने दिन भी अप्रूव होने के बाद आपने MetarnityLeave यूज़ कर ली है, वो आपकी माइनस हो जाएंगी। ठीक है, अगर दो महीने आपने यूज़ कर ली हैं या तीन महीने यूज़ कर ली हैं, वो आपकी माइनस हो जाएंगी। छः महीने में से जो शेष बचेंगी वो आपके बैलेंस में शो करेंगी। ये आज की अपडेट है जो मैंने पता किया है अपने बीआरसी पे, जो मानव संपदा पोर्टल पे अब अपलोड कर रहे हैं सारी जानकारी। कल से हमारे यहाँ भी जो शिक्षक साथी जिनकी जो लीव है वो अपडेट की जा रही हैं। तो इस तरीके का प्रोसेस अपनाया जा रहा है और यही प्रोसेस हर जगह होगा, क्योंकि अब चीज़ें सब ऑनलाइन हो रही हैं। अब पहले क्या होता था, बीएसए कार्यालय से इसको रिज्वाइन करवाया जाता था, तो ऐसी स्थिति नहीं बन पाती थी कि उनकी अवशेष छुट्टियां बच सकें। तो हमें ज़्यादा जानकारी तो नहीं है पिछली बार की, लेकिन इस बार की जो जानकारी हमें मिल रही है अपने विश्वसनीय सूत्रों से, तो वो यही जानकारी मिल रही है कि अर्ली ज्वाइनिंग करके आप जब ज्वाइन करेंगे तो उसके बाद आपकी जो अवशेष छुट्टियां होंगी वो बैलेंस में शो करेंगी, और उसके बाद आप जहां ज्वाइन करते हैं जिस डिस्ट्रिक्ट में, वहां पे जाके आप अपनी अवशेष MetarnityLeave को दोबारा ले सकते हैं। तो ये थी जानकारी एक छोटी सी जिसको मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ।
और अधिक जानकारी के लिए आप अपने यहाँ खंड शिक्षा अधिकारी से डायरेक्ट बात करें, किसी और से बात ना करें, खंड शिक्षा अधिकारी से बात करें या जो मानव संपदा पोर्टल पे डाटा अपलोड करता है उससे बात करें, और किसी से बात करने की ज़रूरत नहीं है। बेहतर तरीका रहेगा कि आप अपने खंड शिक्षा अधिकारी से बात करके ही इस चीज़ को कंफर्म करें। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अपने विचार भी कमेंट बॉक्स में लिखें। हो सकता है हमारी जानकारी अभी उतनी अच्छी ना हो तो अपनी जानकारी ज़रूर अपने कमेंट बॉक्स में दें। Thank you for watching this video.